Hello and welcome my dear friend, this is me Kumar Pankaj और स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म cracknow पर। दोस्तों हम लोग देख रहे हैं bihar COMPLETE GK series, जिसमें बिहार के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को, टॉपिक्स को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। बिहार की जियोग्राफी हम देख चुके हैं और हमने प्रवेश किया था बिहार के history वाले पोर्शन में और प्राचीन इतिहास में हम का, काफी कुछ चीजें देख चुके हैं। उसी में से एक महत्वपूर्ण टॉपिक होता है बौद्ध धर्म। और बिहार में जैन धर्म, बौद्ध धर्म, महाजनपद ऐसे टॉपिक होते हैं जहां से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। बौद्ध धर्म से बिहार में भांति-भांति के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे तो वो बौद्ध संगीतियों से हो अथवा बौद्ध धर्म के बारे में। तो आज की इस क्लास में हम सभी उन चीजों को कवर करेंगे जहां से क्वेश्चंस बौद्ध धर्म से पूछे जाते हैं। मैंने आपको कल जब जैन धर्म पढ़ा रहा था तो बताया था कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म ये दो ऐसे धर्म थे जो छठी शताब्दी में शुरू हुई धार्मिक क्रांति या धार्मिक सुधार आंदोलनों में से प्रमुख आंदोलन में है या प्रमुख धर्म है, जैन धर्म और बौद्ध धर्म। जैन धर्म के बा-, जैन धर्म के बारे में हमने डिटेल से समझा कल की क्लास में, और आज हम बौद्ध धर्म को अच्छे से पढ़ेंगे। तो आपसे एक निवेदन है कि इस क्लास को अपने ज्यादा से ज्यादा लोगों, दोस्तों, मित्रों के साथ शेयर करिए, ताकि हम लोग भी सभी लोगों तक पहुंच पाएं और cracknow भी एक बड़ा प्लेटफॉर्म बन पाए। तो आप लोग प्लीज शेयर और लाइक करते रहा करिए अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये महत्वपूर्ण क्लास और बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ना। बौद्ध धर्म और जैन धर्म मैंने आपको बता दिया, छठी शताब्दी में जितने आंदोलन चले उनमें से एक प्रमुख आंदोलन है। बौद्ध धर्म के संस्थापक थे महात्मा बुद्ध। दोस्तों कौन है? महात्मा बुद्ध हैं। और गौतम बुद्ध का जन्म पांच सौ तिरसठ ईस्वी में कपिल वस्तु के लुम्बिनी में हुआ था। कहां पर? कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर गौतम बुद्ध का जन्म हुआ। बचपन का नाम इनके सिद्धार्थ था। पिता का नाम शुद्धोधन, जो कपिल वस्तु के राजा थे। माता का नाम था महामाया, जो रानी थी कपिल वस्तु की। लेकिन जब बुद्ध का जन्म हुआ तो उसके सात दिन पश्चात ही इनकी जो माता थी महामाया, उनका निधन हो गया। और उनके निधन के बाद जो इनकी मौसी थी, उनका नाम था प्रजापति गौतमी, उन्होंने इनका पालन पोषण किया प्रजापति गौतमी जी ने, जिस कारण इनका नाम गौतम पड़ा। इनको गौतम कहा जाता है क्योंकि इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने इनका लालन पालन किया।
फिर इनका विवाह हुआ, ये बड़े हुए तो विवाह हुआ यशोधरा नामक राजकुमारी से, और विवाह के बाद इनको एक पुत्र की प्राप्ति हुई जिसका नाम था राहुल। इतना सब होने के बाद 29 वर्ष की अवस्था में बुद्ध ने गृह त्याग किया, घर को त्यागा और ज्ञान प्राप्ति के लिए निकले। और जब ये घर से निकले हैं, जो गृह त्याग किया है, इस गृह त्याग को कहा गया महाभिनिष्क्रमण। क्या कहा गया? महाभिनिष्क्रमण। तो आपसे पूछेगा कि गृह त्याग जो किया बुद्ध ने उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है महाभिनिष्क्रमण। ये बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए, बुद्ध जब घर से निकले दोस्तों, जो महाभिनिष्क्रमण की जो स्थिति आई, उसके बाद कुछ महत्वपूर्ण चीजें रहीं जो इनके साथ घटित हुई। पहले ये जब घर से निकले तो ये सबसे पहले मिले आलार कलाम से, जो इनके पहले गुरु बने। आलार कलाम ने इनको शिक्षा दीक्षा दी, सांख्य दर्शन की शिक्षा दी। उसके बाद इनके दूसरे गुरु बने उदात रामपुत, है ना, इससे क्वेश्चन पूछ लेता है। इन्होंने इनको ध्यान कैसे किया जाए इसके संदर्भ में शिक्षा दी, ध्यान लगाना आदि। ठीक है, तो आपसे कई तरीके के क्वेश्चन जो है यहां से पूछे जाते हैं। इससे पहले इनको पांच जो है संत मिले, उनसे भी क्वेश्चन पूछता है। तो इस तरीके से इनको ज्ञान प्राप्ति के संदर्भ में कई लोगों से मुलाकात होती है और फिर ये अंत में जो है बोध गया पहुंचते हैं निरंजा, निरंजना नदी के किनारे सात वर्ष भटकने के बाद। फिर निरंजना नदी जो फल्गु नदी के नाम से जानी जाती है, उसके तट पर पीपल के वृक्ष के नीचे इनको सर्वोच्च ज्ञान और सत्य की प्राप्ति हुई। और ये सर्वोच्च ज्ञान और सत्य की प्राप्ति के बाद वो बुद्ध कहलाए। और बुद्ध का तात्पर्य होता है प्रज्ञावान से, तो इनको प्रज्ञावान कहा गया। और बुद्ध के जीवन की इस घटना को जिसने इनको सर्वोच्च ज्ञान मिला, सत्य की जो है प्राप्ति हुई, इसको कहा गया संबोधि। क्या कहा गया? संबोधि। और जिस पीपल के वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई उसको बोधि वृक्ष कहा गया। क्या कहा गया? बोधि वृक्ष। ठीक है, दोस्तों, बुद्ध ने दुखों का कारण और निराकरण का मार्ग जानने के लिए जब अनेक कष्ट किए तो इनको समझ में आया कि इन सभी दुखों का जो सांसारिक मोह माया ही इनका कारण है है ना? तो ये भी ध्यान रखेंगे, ये कहते हैं कि दुख का एक दुख है, दुख का कारण है, दुख निराकरण का मार्ग है है ना? और उसके लिए तरीके हैं। तो ये हम आगे देखेंगे। तो ये बुद्ध ने सिर्फ़ एक ही बात समझी और वो ये थी कि सांसारिक जो मोह माया है लोगों की, एक दूसरे से लगाव, संसार की भौतिक चीज़ों से लगाव, वही दुखों का कारण है। और फिर इसी चीज़ से जो है जूझने भटकने के बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई बोधि वृक्ष के नीचे। ये जो बोधि वृक्ष है, ये पीपल का वृक्ष है और वर्तमान में आप देखोगे बिहार का जो राजकीय चिन्ह है, वो वही राजकीय चिन्ह है जहाँ जिसके नीचे बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, है ना? ये बात भी याद रखेंगे। बौद्ध धर्म के प्रमुख तीन अंग हैं, एक है बुद्ध, एक है संघ और एक है धम्म। ये तीन बौद्ध धर्म के प्रमुख अंग हैं, बुद्ध, संघ और धम्म। ये भी आपने याद रखने हैं। इनके बारे में डिटेल से मैं फाउंडेशन में बता चुका हूँ, वहाँ आपने पढ़ी होगी क्लास तो पता होगा। वैशाली में फिर आयोजित हुई बुद्ध की मृत्यु के पश्चात द्वितीय बौद्ध संगीति। उस द्वितीय बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म का विभाजन हुआ और ये विभाजन हुआ हीनयान और महायान में। किसमें? हीनयान और महायान संप्रदायों में बौद्ध धर्म का विभाजन हुआ है। इनके संदर्भ में आपसे पूछ लेगा हीनयान और महायान के बारे में। तो जो हीनयान संप्रदाय में जो बौद्ध धर्म का विभाजन हुआ, ये हीनयान संप्रदाय के जो लोग थे, ये बुद्ध की मौलिक शिक्षाओं में विश्वास करते थे। ये ले कह, ये कहते थे कि आत्म अनुशासन और चिंतन के माध्यम से व्यक्तिगत मुक्ति के मार्ग का अनुसरण करना चाहिए और इन्होंने ऐसा किया। लेकिन जो महायान थे, ये महायान संप्रदाय वाले लोग, इन्होंने महात्मा बुद्ध को ईश्वर माना। क्या माना? ईश्वर माना। और इन्होंने बुद्ध की ईश्वर के रूप में पूजा की। एक इनसे भी महान संप्रदाय बना आगे चलकर पाल वंश में, जिसका नाम है वज्रयान संप्रदाय। इन वज्रयान संप्रदाय ने तो भगवान बुद्ध की मूर्ति बनाकर पूजा करना शुरू किया और ये इस प्रकार का एक संप्रदाय बना जो मैथुन, तंत्र मंत्र, योग सिद्धि को बताता था कि जो सिद्धि होगी, जो निर्माण होगा, वो मैथुन, तंत्र मंत्र और योग के माध्यम से होगा। तो ये वज्रयान जो है एक तंत्र है, इसको कहीं कहीं आपको तंत्रयान भी लिखा दिखाई देगा। ये पाल युग में जो है, जब पाल वंश का शासन होगा, उस समय ये जो एक शाखा है, ये निकल के आई। और आपने देखा होगा कि पाल कालीन विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है, ये वज्रयान संप्रदाय का ही एक प्रमुख केंद्र है और इसीलिए यहाँ से क्वेश्चन भी बनता है कि पालकालीन विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस संप्रदाय का प्रमुख केंद्र था, तो वो वज्रयान संप्रदाय का था। और वज्रयान संप्रदाय किस तरीके की चीजों को मानता है, तो ये मानता है मैथुन, तंत्र मंत्र और योग विद्या को, कि उसी के माध्यम से जो है सिद्धि प्राप्त की जा सकती है। बात समझ में आई? तीन संप्रदाय मैंने आपको बताए। एक है हीनयान संप्रदाय, ये बिल्कुल उसी तरीके से चलता है जो बुद्ध की दी गई शिक्षाएँ थी कि बुद्ध मौलिक शिक्षा, उन्हीं पे ये विश्वास करते हैं, उन्हीं पे अनुसरण करते हैं। महायान ने बुद्ध को ईश्वर मानना शुरू कर दिया है और ये ईश्वर के रूप में उनकी शिक्षाओं को ले रहे हैं। वज्रयान जो तीसरा पालवंश के समय बना एक संप्रदाय है, इन्होंने मूर्ति बनाकर पूजना शुरू कर दिया बुद्ध को, और साथ ही साथ इन्होंने वो सब चीजें लेके आए जो बुद्ध कभी चाहते भी नहीं होंगे कि टोटका, तंत्र मंत्र, मैथुन, योग, इन सबको इन्होंने सिद्धि का मार्ग बताया। अब बात आती है महापरिनिर्वाण सूत्र की, जिसको पाली में कहते हैं महापरिनिर्वाण सूत्र। इसके अनुसार पावा, जो कुशीनगर के समीप था, पावा में प्रवास कर रहे थे जो है महात्मा बुद्ध, और उस प्रवास के दौरान इन्होंने एक चुंद नामक व्यक्ति के यहाँ पर, इस व्यक्ति का नाम याद रखेंगे, पूछा जाता है, चुंद नामक इस व्यक्ति के द्वारा प्रस्तुत सुक्कर मद्दव नामक एक भोजन ग्रहण किया और उसे खाकर इनको अतिसार हो गया, और उस अतिसार के कारण 80 वर्ष की आयु में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में भगवान बुद्ध की मृत्यु हो गई। और इस घटना को कहा गया महापरिनिर्वाण। क्या कहा गया? महापरिनिर्वाण। अब आप यहाँ पे तीन बातें याद रखेंगे। एक तो मैंने आपको बताया महाभिनिष्क्रमण। महानिभिष्क्रमण का तात्पर्य है गृह त्याग से। किससे? बुद्ध के द्वारा गृह त्याग। दूसरा मैंने आपको बता दिया महापरिनिर्वाण। महापरिनिर्वाण का तात्पर्य है शरीर त्याग से, या आप इसे सामान्य भाषा में कहें तो मृत्यु से। तीसरा महत्वपूर्ण है धर्म चक्र प्रवर्तन। क्या है? धर्म चक्र प्रवर्तन। और ये है बुद्ध के द्वारा प्रथम उपदेश।
ठीक है, ये है बुद्ध का प्रथम उपदेश। ये तीन हैं जहाँ से आपको पता ही होना चाहिए और बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। महाभिनिष्क्रमण क्या है, महापरिनिर्वाण क्या है और धर्म चक्र परिवर्तन या प्रवर्तन है क्या। ठीक है, अब याद रहेगा आपको। एक यहाँ पर डाउट भी आता है, डिबेट का विषय बनता है कि जो भगवान बुद्ध ने सुकर मद्दव नाम का जो भोज्य पदार्थ खाया, जिनसे इनको अतिसार हो गया या पेचिस हो गई, जिनसे इनकी मृत्यु हुई, वो था क्या? कुछ लोग कहते हैं खीर थी, कुछ लोग कहते हैं मशरूम था, कुछ लोग कहते हैं सुअर का मांस था। तो अलग-अलग चीजों के जो है इसके संबंध में लोगों के मत हैं और इस चीज को लेकर आज भी मतभेद है कि वो थे क्या। जो लोग उनको फॉलो करते होंगे तो वो तो बिल्कुल कहेंगे खीर थी, क्योंकि आज के समय में कोई भगवान जैसा पूज्य व्यक्ति सुअर का मांस खा के मृत्यु हो तो कैसे कोई पचा पाएगा। मशरूम और खीर फिर भी बेहतर जो है ऑप्शन है चुनने के लिए। खैर, यहाँ से ना क्वेश्चन आता है ना हमें जानने की ऐसी कोई उत्सुकता है कि हमें पता ही करना है कि क्या था, वो डिबेट का विषय है, उसको छोड़ेंगे। अब बात आती है बौद्ध साहित्य की। मैं देखिए बहुत शॉर्ट्स में जो है ये सब चीजें करा रहा हूं क्योंकि ये क्या है, क्विक बैच है। इसमें हम सिर्फ देख रहे हैं जहाँ से सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं, और आपको अगर डिटेल में पढ़ना है तो फिर आपको cracknow के फाउंडेशन कोर्स में आना पड़ेगा, जहाँ पे हम आपको डिटेल में पढ़ाएँगे। और अगले बैचेस जल्दी ही शुरू हो रहे हैं, आप उन बैच को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप आने वाले BPSC के लिए बेहतर तैयारी कर पाओ। और इसके लिए आपको हमारे कुछ दिए गए नंबर्स पे जो है मैसेज करना पड़ेगा, इसके बारे में अगर आप जानकारी चाहते हैं तो। और नंबर मैंने आपको यहाँ लिख दिया है, आप इस नंबर पे मैसेज करके हमारे आने वाले ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों क्लासेस होती हैं, तो आप जिससे जुड़ना चाहते हैं उसके लिए यहाँ पे हमें कॉल या मैसेज कर सकते हैं। चलिए बौद्ध साहित्य की बात कर लेते हैं। तो महात्मा बुद्ध की मृत्यु के पश्चात दोस्तों उनकी शिक्षाओं को तीन पिटकों में विभाजित किया गया, अलग-अलग उनको पिटक कहा गया और इनको त्रिपिटक कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिपिटक। आपसे क्वेश्चन भी बन पूछ लेगा कि त्रिपिटक कौन-कौन से हैं। तो एक है आपका सुत्त पिटक, एक है विनय पिटक और एक है अभिधम्म पिटक। पहले बात करते हैं सुत्त पिटक की। तो सुत्त पिटक में आपको पता होना चाहिए इसका संकलन किया आनंद ने। किसने? आनंद के द्वारा सुत्त पिटक का संकलन किया गया। और इसमें है क्या? तो इसमें महात्मा बुद्ध के धर्म और उपदेश हैं। इसमें मैं डिटेल से आपको जो एमसीक्यू सीरीज मैंने कराई हुई है। किसकी एमक्यू सीरीज कराई है एमसीक्यूज की? इम्तियाज अहमद की। तो इम्तियाज अहमद एमसीक्यू सीरीज में मैंने ये डिटेल में सारी चीजें कराई हुई हैं, अगर आपने वहां नहीं देखी है तो उसको देखिए। BPSC या बिहार के किसी भी एग्जाम के लिए इम्तियाज अहमद की बुक बहुत शानदार बुक होती है, उसको मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाया हुआ है कि उससे कोई भी क्वेश्चन आए तो छूटे नहीं, आप वो भी देख सकते हैं। तो बुद्ध के धर्म उपदेश, संवाद और शिक्षा का संकलन आपको सुत्त पिटक में दिखेगा, जिसका संकलन आनंद ने किया। सुत्त पिटक के पांच भाग जो हैं इसके भाग हैं। और एक बात ध्यान रखेंगे, सबसे बड़ा कोई अगर ग्रंथ है तो यही है, पिटकों में सबसे बड़ा सबसे वृहद यही है सुत्त पिटक। इसके पांच भाग हैं। जो दीर्घ निकाय है, ये आपने बहुत पढ़ा होगा दीर्घ निकाय के नाम से। दीर्घ निकाय इसका संस्कृत नेम है और दीर्घ इसका पाली नेम है। फिर है दूसरा माध्यम निकाय, तीसरा है अंगुत्तर निकाय, चौथा है संयुक्त निकाय और पांचवा है खुद्दक निकाय। तो इस तरीके से सुत्त पिटक में महात्मा बुद्ध के धर्म उपदेश, उनके संवाद और शिक्षाओं का संकलन है। इसके पांच भाग हैं, जिसमें दीर्घ निकाय और अंगुत्तर निकाय को आपने खूब डिटेल में पढ़ा होगा। दूसरे नंबर पे आता है विनय पिटक। विनय पिटक का संकलन किया उपाली ने। इसके अंतर्गत बौद्ध धर्म के आचार विचार और नियम निषेध का संकलन है कि किस तरीके से आचार, देखिए विनय का मतलब विनय, विनम्रता, इस तरीके से आप समझेंगे। और विनम्रता में क्या होता है, कैसे जो है आपको आचार विचार करने हैं, कैसे बात करनी है, है ना, किस त, कौन सी चीजें एक विनय रखने वाले व्यक्ति को नहीं करनी चाहिए। तो बौद्ध धर्म के आचार विचार नियम निषेध का संकलन है कि जो भिक्षु भिक्षुणी है, जो बौद्ध धर्म को मानते हैं, उन्हें कौन से नियमों का पालन करना चाहिए, ये सब इसमें वर्णन है। उपाली ने इसका संकलन किया है। पिटकों में सबसे छोटा है ये, क्या है? सबसे छोटा है। सबसे बड़ा हमने कौन सा देखा? सबसे बड़ा हमने देखा सुत्त पिटक, सबसे छोटा है विनय पिटक। इसके भी तीन भाग हैं, एक है सुत्त विभाग, एक है खंदक और एक है परिवार। ठीक है। त्रिपिटक का तीसरा और अंतिम पिटक है अभिधम्म पिटक। इसका संकलन किया मोगलीपुत्तिस ने। और ये कब होगा इसका संकलन? तो जब तीसरी जो है संगीति हो रही होगी, अभी आगे हम संगीति देखेंगे, वहां से क्वेश्चन आते हैं। तो मोगलीपुत्तिस के द्वारा इसका संकलन किया गया और इसमें बौद्ध धर्म के आध्यात्मिक एवं दार्शनिक विचारों की व्याख्या की गई है अभिधम्म पिटक में। इसका सबसे महत्वपूर्ण भाग है कथा वस्तु, और कथा वस्तु में सारे दार्शनिक विचार जो है दिए गए हैं। कथा वस्तु संस्कृत में लिखा गया एक बहुत ही शानदार जो है रचना है, जिसकी रचना भी की है जो है मोगलीपुत्तिस ने। ठीक है, चलेंगे, अब देखेंगे बौद्ध धर्म के साहित्य जो अन्य साहित्य हैं। कौन से साहित्य? वो तो हमने बता दिया आपको, जो तीन महत्वपूर्ण चीजें हैं, पिटक हैं। उसके अतिरिक्त भी कुछ से क्वेश्चन पूछता है, जैसे देखिए सुत्त पिटक हमने पहले भी बताया, पिटकों में सबसे बड़ा है, बुद्ध के उपदेशों और संवादों का संकलन है, आनंद ने इसका संकलन किया। विनय पिटक में क्या है? पिटकों में लघुत्तम है, बौद्ध धर्म के आचार विचार व नियम निषेध का संकलन, उपाली ने इसका संकलन किया। फिर है तीसरा अभिधम्म पिटक, पिट मध्यम है ये, यानी ये बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया तो ये बीच का हो गया। इसमें बुद्ध के आध्यात्मिक दार्शनिक विचारों का संकलन है, मोगली पुत्तिस ने इसका संकलन किया। ठीक है, अब बात आती है इनसे अलग कुछ चीजों की। तो जातक कथाएं ये बुद्ध साहित्य से ही संबंधित हैं, इनकी संख्या पांच सौ उनचास है। इसके अंतर्गत बुद्ध की पुनर्जन्म की कहानियों का जो है वर्णन है। तो ध्यान रखेंगे किसमें क्या है, और जिनको मैं इंपॉर्टेंट कहूं उनको याद रखिएगा। तो जातक कथा इनमें से एक इंपॉर्टेंट है, इसके लेखक का कुछ पता नहीं है, बुद्ध की पुनर्जन्म की कहानी इसमें मिलती है, ये याद रखेंगे। दूसरा है बुद्ध चरित्र, अश्वघोष के द्वारा लिखित है, ये बौद्ध धर्म का महाकाव्य कहा जाता है बुद्ध चरित्र। फिर है ललित विस्तार, वसुमित्र लेखक हैं इसके, इसके अंतर्गत भगवान बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया कहा गया है। क्या कहा गया है? लाइट ऑफ एशिया। किसमें कहा गया है? ललित विस्तार में वसुमित्र की ये रचना है। फिर है विभाषा सूत्र, ये भी वसुमित्र की रचना है। इसमें कनिष्क के शासनकाल में जो आयोजित हुई चतुर्थ बौद्ध संगीति, उससे संबंधित वर्णन है। फिर एक और इंपॉर्टेंट आता है मिलिंद पन्हो। ये मिलिंद जो है बैक्टीरि जो है बैक्टीरियन शासक था, इसका नाम था मिनांडर। क्या नाम था? मिनांडर। और ये गलती से बेचारा मिनांडर विदेशी आदमी फंस गया एक बुद्ध आचार्य के चक्कर में, जिनका नाम था नागसेन। और नाग आचार्य नागसेन से इसकी ऐसी वार्तालाप हुई कि मिनांडर मिलिंद पन्हो बन गया, मतलब इसने बुद्ध धर्म अपना लिया। तो ये बौद्ध साहित्य है मिलिंद पन्हो, इसकी रचना की है नागसेन ने, ठीक है, याद रखेंगे। अगली रचना है विशुद्धि मर्ग मग्ग, इसकी ये बुद्ध घोष की रचना है और इसमें बौद्ध धर्म के दार्शनिक पक्ष का वर्णन है। निदान काठा, ये भी बुद्ध घोष की रचना है। ये पाली भाषा में लिखित गौतम बुद्ध की एकमात्र जीवनी है। किसमें लिखी गई है? पाली भाषा में। किसने लिखी है? बुद्ध घोष। निदान काठा इसका नाम है।
अगला है प्रज्ञा पारमिता, नागार्जुन की रचना है। शून्यवाद का सिद्धांत इसमें दिया गया, आपको पता होगा शून्यवाद का सिद्धांत नागार्जुन ने दिया और ये प्रज्ञा पारमिता नाम की रचना में मिलता है। फिर है महावंश, ये भदंत महानामा की पुस्तक है, तृतीय बौद्ध संगीति कराए जाने की जानकारी इसमें प्राप्त होती है। फिर है अभिधम्म कोश, वसुबंधु की रचना है, इससे काल गणना और वर्ष गणना की जानकारी प्राप्त होती है। फिर है सुदर्भ पुंडरिक, ये वसुबंध के द्वारा लिखी गई रचना है, इसमें बौद्ध धर्म की महायान शाखा से संबंधित है। अब मैंने आपको कहा था कुछ इंपॉर्टेंट है जो याद रखनी है। एक तो आप जातक कथाएं याद रखेंगे, एक आप बुद्ध चरित्र याद रखेंगे, एक आप ललित विस्तार याद रखेंगे, ठीक है, और एक आप याद रखेंगे मिलिंद पन्हो। जो क्वेश्चन आएंगे बस इन चार से यहां से पूछा जा सकता है, बाकी विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक आपको याद रखना पड़ेगा, वो इंपॉर्टेंट है। अब बात आती है बुद्ध द्वारा प्रतिपादित चार आर्य सत्य, वो महत्वपूर्ण होते हैं, वहां से क्वेश्चन भी बनता है। बुद्ध द्वारा जो है प्रतिपादित चार आर्य सत्य कौन से हैं? तो बुद्ध ने कहा कि दुख है, दुख समुदाय है, दुख निरोध है और दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा है। तो ये बुद्ध द्वारा प्रतिपादित चार आर्य सत्य हैं। दुख का तात्पर्य क्या है कि संसार दुख में है, संसार जो है दुखी है, दुख में है। फिर ये कहते हैं दुख समुदाय, यानी दुख का कारण तृष्णा है, मोह माया है, ठीक है। फिर ये कहते हैं दुख निरोध, यानी दुख निवारण हेतु तृष्णा पर विजय आवश्यक है। और अंत में कहते हैं दिख दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, यानी दुख निवारण हेतु अष्टांगिक मार्ग आवश्यक है। सामान्य भाषा में आप इसको कैसे समझेंगे? तो दुख है, दुख का कारण है, दुख का कारण है तो दुख का निरोध भी है, निवारण भी है। और उस निवारण का तरीका क्या है? तो वो अष्टांगिक मार्ग है जो स्वयं बुद्ध ने बता दिया है, अष्टांगिक मार्ग, ठीक है। अब बात आती है बौद्ध संगीतियों की, जहां से सबसे ज्यादा बिहार में या किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। बौद्ध संगीति याद करने से पहले मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं, इस ट्रिक को आप पहले रट लीजिए, फिर संगीतियों पे चलेंगे। ट्रिक है दोस्तों, रा वे पा कु, इसको आप एक साथ लिख लीजिएगा, रा वे पा कु। फिर आप लिखेंगे इसके नीचे ही आ का अख, ठीक है, ये लिख लिया। फिर इसी के नीचे लिखेंगे महा सर्व मोग वसु, बस इतना, ये ट्रिक है। तो रावे पाकू अका अक हो गया, रावे पाकू अका अक, और ये हो गया महासर्व मोग वसु। आपसे क्वेश्चन पूछेगा दोस्तों बिहार में संगीतियों से, तो आप यहां लिख दीजिएगा प्रथम, यहां लिख दीजिएगा द्वितीय, यहां लिख दीजिएगा तृतीय और यहां लिख दीजिएगा चतुर्थ। ट्रिक मैंने आपको बता दी है। ट्रिक क्या लिखनी है? रावे पाकू अका अक महासर्व मोग वसु। तो जितने भी ट्रिक, जितने भी बिहार में क्वेश्चन बनेंगे बौद्ध संगीतियों से, इससे सॉल्व हो जाएंगे। जैसे प्रथम बौद्ध संगीति राजगृह में हुई, ये किसके समय हुई? अजातशत्रु के समय। अध्यक्ष कौन था? महाकश्यप या महाकश्यप भी कहते हैं। द्वितीय बौद्ध संगीति हुई वैशाली में, किसके समय हुई? कालाशोक। अध्यक्ष कौन था इसका? सबकामी, सुबुकामी या सर्वकामी, तीन नामों से जाना जाता है, व्यक्ति एक ही है, सबकामी, सुबुकामी या सर्वकामी। तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में हुई, किसके समय हुई? अशोक के। अध्यक्ष कौन था? मोगलीपुत्तिस। चतुर्थ बौद्ध संगीति कहां हुई? कुंडलवन। कुंडलवन कैसे कश्मीर भी होता है, कश्मीर में। किसके समय? कालाशोक। अध्यक्ष कौन था? वसुमित्र। यहां पे उपाध्यक्ष भी था, उपाध्यक्ष का नाम था अश्वघोष। क्या नाम था उपाध्यक्ष का? अश्वघोष। ठीक है। अब बात आती है कि सर इनका समयकाल क्या है, तो इनका समयकाल है चार सौ तिरासी, तीन सौ तिरासी, दो सौ उनचास, कहीं कहीं आपको दो सौ पचास इक्यावन भी दिख सकता है, कोई कंफ्यूजन नहीं, सब सही मान लीजिएगा। पहली शताब्दी ईसा पूर्व, ठीक है। ये है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, ये है तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, ये है दो सौ उनचास ईसा पूर्व और ये है पहली शताब्दी ईस्वी। अध्यक्ष कौन है? प्रथम में महा जो है क्या बताया मैंने, महाकश्यप, इसका बताया सुबुकामी, इसका बताया मोगली पुत्तिस, इसका बताया वसुमित्र। इजी है। अब आइए देखते हैं, अब देखते हैं इस चीज को, मैंने आपको बता दिया है। तो प्रथम बौद्ध संगीति समय काल है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, राजगृह में आयोजित की गई, महाकश्यप या महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे। तो कैसे रा, और इसमें क्या हमें याद रखना है दोस्तों, रा वे है ना, यहीं लिख दूं, रा वे पा कु, और यहां क्या लिखेंगे, अका अक। ठीक है, तो अब देखिए राजगृह में पहली हुई अजात शत्रु के समय, वैशाली में दूसरी हुई कालाशोक के समय, पाटलिपुत्र में तीसरी हुई अशोक के समय, कुंडलवन कश्मीर में चौथी हुई कनिष्क के समय। हमारा कितना हो गया, ये वाला सेगमेंट पूरा हो गया। अब बचता है समय काल। मैंने बताया चार सौ तिरासी, तीन सौ तिरासी, दो सौ उनचास पहली शताब्दी ईस्वी। ये वाला सेक्टर भी खत्म। चार सौ तिरासी में से सौ घटाइए तीन सौ तिरासी, उसमें से दो सौ उनचास, फिर पहली शताब्दी इजी है। अब आती है ट्रिक की बात अध्यक्ष की, तो मैंने बताया महा, फिर मैंने बताया सर्व, फिर बताया मोग, फिर बताया वसु। इससे क्या बन गया, पहली में महाकश्यप या महाकश्यप, दूसरी में सावकमीर, सुबुकामी या सर्वकामी, तीनों नाम एक ही व्यक्ति के हैं, अलग अलग भाषाओं में, कोई पाली में, कोई प्राकृत में, कोई संस्कृत में। मोग से हो गया मोगली पुत्तिस, वसु से हो गया वसुमित्र, उपाध्यक्ष मैंने बता दिए थे अश्वघोष। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज आती है प्रमुख कार्य। ये भी ट्रिक से हो जाता है, ये भी ट्रिक से हो जाता है कि किस जो है संगीति में कौन से कार्य किए गए थे, वो की ट्रिक क्या होगी। तो मैंने आपको पिटक बताए थे और पिटक में मैंने पहला पिटक आपको बताया सुत्त पिटक, दूसरा बताया विनय पिटक। तो जो पहली संगीति है उसमें पहले ही पिटक सुत्त पिटक के साथ साथ विनय पिटक का संकलन किया गया। इजी है, पहले पिटक को याद रख लीजिएगा, सुत्त पिटक का संकलन, तो उसके साथ विनय पिटक का भी हुआ था। अब आ गई दूसरी बौद्ध संगीति, तो दो, और इसमें क्या हुआ कि दो में विभाजन भी हो गया बौद्ध धर्म का। कौन कौन से में? स्थाविर और महासंगिक। किस किस में? स्थविर और महासंगिक। कहीं कहीं आपको स्थविर महासंधिक दिखेगा, कहीं महासंगिक दिखेगा, उससे ज्यादा जीवन में परिवर्तन आएगा नहीं। दूसरा हो गया। तीसरे में, मैंने तीसरे में आपको क्या बताया था कि तीसरा कौन सा पिटक है? अभिधम्म पिटक। तो तीसरी संगीति में अभिधम्म पिटक का ही संकलन होता है, और कौन करता है? मोगली पुत्तिस, तो इसके अध्यक्ष भी हैं मोगली पुत्तिस। ठीक है, अब है चौथा, तो चौथे में वो हो गया जो चौथा निकालने जैसा हो गया, और वो हुआ हीनयान और महायान में विभाजन, यानी बौद्ध धर्म बट गया दो अलग अलग जो है संप्रदायों में, एक बना हीनयान, एक बना महायान। ठीक है, इजी है। तो हीनयान और महायान में विभाजन, इसको ऐसे भी ट्रिक से याद रख सकते हो कि बौद्ध धर्म का चौथा सा निकाल दिया इन लोगों ने लड़के आपस में, और हीनयान और महायान में विभाजन हो गया चौथी बौद्ध संगीति में। तो ये थी जो है ट्रिक बौद्ध संगीति के माध्यम में जहां से क्वेश्चन बनते हैं। और ये था हमारा एक छोटा सा महत्वपूर्ण बट इंपॉर्टेंट वीडियो जहां से क्वेश्चन बनते हैं बौद्ध धर्म के बारे में। ये क्लास आपको पसंद आई हो तो शेयर जरूर करिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारी bihar COMPLETE GK सीरीज की प्लेलिस्ट को देखिए। इसमें bihar gk COMPLETE में मतलब कंप्लीट जीके ही हमने ट्रिक से पढ़ाई हुई है। एक से एक शानदार ट्रिक आपको मिलेगी। एक आप देख सकते हैं इम्तियाज अहमद के पीवाईक्यू क्वेश्चन अगर आप देख रहे हैं बिहार स्पेशल के संदर्भ में, ये भी प्लेलिस्ट है। बाकी सारे सब्जेक्ट्स आपको मिलेंगे, साइंस मिलेगा आपको, मेंस आंसर राइटिंग प्रोग्राम मिल जाएगा, इकोनॉमी मिल जाएगा, सारे सब्जेक्ट्स आपको cracknow पे मिलेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है। बाकी कोई भी जानकारी चाहिए तो इस नंबर पे आप हमें मैसेज करिए। आपको टेस्ट सीरीज से जुड़ना है, आपको मेंस टेस्ट सीरीज से जुड़ना है, एसे से जुड़ना है या क्लासेस से जुड़ना है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए भी आप फील फ्री रहिए। बाकी मिलते हैं कल इसी समय इसी क्लास में। Thank you so much for watching me. Have a great day. जय हिंद।